फ्रेंड्स, आज के वीडियो में हम बात करेंगे एक English author H E Bates की शॉर्ट स्टोरी के बारे में, जिसका नाम है The Earth. फ्रेंड्स, पहले तो ये समझिए कि यहाँ जो ये अर्थ है ये हमारे प्लैनेट अर्थ यानी पृथ्वी के लिए यूज़ नहीं हुआ है, बल्कि यहाँ पर अर्थ का मतलब है ज़मीन यानी कि लैंड, खेती के लिए जो ज़मीन यूज़ होती है उसके बारे में ये स्टोरी है। किस तरह एक परिवार है, छोटा सा परिवार, जिसके पास थोड़ी सी ज़मीन है, थोड़ी अर्थ है, और वो ज़मीन उनका सब कुछ है। उस ज़मीन पर जो फसल उगती है उन्हीं से उन ये परिवार चलता है, इसका गुजारा होता है। लेकिन इस परिवार में एक चीज़ की कमी है, वो है मेहनत की। लेकिन ये कमी इस फैमिली के जो मदर और फादर हैं उनमें है। इनका जो बच्चा है बेंजी, इनका एक बेटा है जिसका नाम है बेंजी, ये इन दोनों से अपने पेरेंट्स से काफ़ी अलग है और पूरी अपनी लाइफ टाइम में इसके जो पेरेंट्स हैं ये सोचते रहते हैं कि इनका बेटा थोड़ा अलग है, थोड़ा सीधा साधा है, लेकिन ये बात किस तरह से गलत साबित होती है ये स्टोरी की एंड में पता चलेगा। फ्रेंड्स, जब इस स्टोरी को हम पढ़ेंगे तो इसे और भी बेहतर तरीके से समझेंगे। अब अगर बात करें H. E. Bates की, तो उनका पूरा नाम था हर्बर्ट अर्नेस्ट बेट्स। उनका जन्म हुआ था 16 मई 1905 में और उनकी डेथ हुई थी 29 जनवरी 1974 में। वो एक इंग्लिश ऑथर और राइटर थे और बहुत सारी फेमस वर्क्स लिखी हैं उन्होंने, जैसे love for Lydia, the darling buds of May, my uncle Silas, इस तरह की वर्क्स लिखी हैं। तो चलिए फ्रेंड्स, अब आगे बढ़ते हैं और इस स्टोरी को भी समझने की कोशिश करते हैं। अब ये जो स्टोरी है इसकी शुरुआत होती है एक छोटे से परिवार से, जहाँ पर एक आदमी, उसकी वाइफ और उसका एक बेटा रहता है। और ये परिवार है जॉनसन्स का, यानी इनका सरनेम जॉनसन है। अब ये जो जॉनसन्स हैं ये बड़े ही गरीब हैं। इनके पास थोड़ी सी ज़मीन है, एक हल है, एक दो पहिया गाड़ी है, कार्ट है, एक छोटा सा घोड़ा है, मेयर जिसे हम कहते हैं, और बस थोड़ी सी ज़मीन है। बस इतना ही सामान है इनके पास, इसी से ये अपना गुजारा करते हैं और किसी तरह अपना जीवन काट रहे हैं। साथ ही अब बात करें इन जॉनसन्स के बेटे की, तो उसका नाम है बेंजी। और ये जो है इसके माता-पिता ये सोचते हैं कि हमारा बेटा जो है वो बहुत ही सिंपल है या सीधा-साधा है, इसे ये दुनिया की बातें समझ में नहीं आती हैं और इसलिए ये हमेशा अपने बेटे को इस तरह से ट्रीट करते थे मानो कि वो कोई 2 साल का बच्चा हो, उस तरह से उसे प्यार से समझाते थे, बिल्कुल नाजुक से उसे पाला करते थे।
और ये जो बेंजी है, ये देखने में भी, भी कुछ वैसा ही था। इसके बाल काफ़ी पतले थे, आंखें नीली नीली थीं, भोला भाला चेहरा था, तो कोई जल्दी सोच भी नहीं पाता कि इसके दिमाग में आखिर क्या चल रहा है। सब इसे एक भोला सीधा साधा बच्चा समझते थे। अब ये जो बेंजी के पेरेंट्स हैं, इन्हें ये समझ में आ गया कि बेंजी जो है वो नॉर्मल नहीं है बाकी बच्चों की तरह, तो वो उसे एक डॉक्टर के पास लेके गए और डॉक्टर ने कहा कि इस बेंजी को आप किसी काम पर फोकस करवाइए। जब वो किसी एक चीज़ पर फोकस करेगा, अपना दिमाग लगाएगा, तो इसमें ज़रूर ही कुछ सुधार हो सकता है। आप एक काम करिए, आप किसान हैं, आपके पास ज़मीन है, तो इसे कहिए कि ये मुर्गियाँ पाले, हेन पाले, तो ये एक नॉर्मल काम होगा, आपके लिए सही भी रहेगा, आप लोग कर सकते हैं। तो इस काम में इसका मन भी लगा रहेगा, थोड़ा इसका फोकस भी बढ़ेगा। तो उस दिन से क्या हुआ, इन लोगों ने बेंजी को कुछ मुर्गियाँ खरीद दी और बेंजी क्या था, उसने मुर्गियाँ पालना शुरू कर दिया। अब यहाँ मैंने बताया कि बेंजी बहुत ही सीधा साधा है, भोला भाला है, तो बाकी के बच्चों के साथ उसकी पटती नहीं है। तो जैसे ही वो स्कूल से आता, वो सारे कामों को छोड़कर अपनी मुर्गियों को देखने लगता, उन्हें अच्छे से पालता, सही समय पर भोजन खिलाता, उनके जो रहने के जगह थे, जो कूप कहलाते हैं, उनकी सफाई करता, बहुत ही अच्छे से वो अपनी मुर्गियों को पाला करता था। और इससे क्या हो रहा था कि धीरे धीरे जो मुर्गियां थीं वो उसे अंडे देना शुरू करने लगी। अब ये जो अंडे थे, इसके बारे में बेंजी ने सीखा कि हम इन अंडों को बेच सकते हैं। बेंजी पहले बहुत सीधा साधा था तो वो जानता नहीं था, लेकिन उसने ये सीखा कि इन अंडों को बेचा जा सकता है, हम एक साथ ट्वेंटी या टेन या फाइव इस तरह से अंडे बेच सकते हैं और इन अंडों के बदले में हमें पैसे मिलते हैं। अब ये जो सारे पैसे जो बेंजी कमा रहा था इन मुर्गियों के अंडों को बेचकर, वो इसके पेरेंट्स क्या करते थे, एक बॉक्स में डालकर अलमारी के ऊपर रखा करते थे और कहते थे कि ये सारे पैसे तुम्हारे हैं, जब थोड़े ज़्यादा पैसे हो जाएंगे तो हम इसे बैंक में जमा कर देंगे और जब तुम ट्वेंटी वन ईयर्स के हो जाओगे तो ये सारे पैसे तुम्हें मिल जाएंगे, तुम्हारे पैसे हैं, हम अभी बस सेफली इसे रख रहे हैं। और फिर पूछते थे कि बेंजी तुम हमारी बात समझ रहे हो ना, तो वो थोड़ा सा मुस्कुराता था और कहता था कि हाँ मैं समझ रहा हूँ। और ये पेरेंट्स जो थे इसके, ये सोचते थे कि हाय हमारा बच्चा कितना भोला भाला है। अब आगे बताया जाता है कि धीरे धीरे समय बीतता गया, बेंजी चौदह साल का हो गया और उसने स्कूल जाना छोड़ दिया। और अब वो क्या करता था, वो सिर्फ मुर्गियों को पालने में अपना पूरा ध्यान लगाता था। उसके पास अब चालीस से पचास मुर्गियां हो गई थी और एक हफ्ते में उसे दो सौ अंडे हो जाते थे उसके पास।
तो उसने क्या किया, अपने अंडों को शहर भेजना शुरू कर दिया। अब इससे क्या हुआ, उसकी कमाई और ज़्यादा बढ़ने लगी और जो पैसे थे वो अब उस अलमारी के ऊपर वाले बॉक्स की जगह सीधे बैंक में जाने लगे। इतना पैसा वो कमाने लगा कि सीधे उसके बैंक अकाउंट में पैसे डाले जाते थे। लेकिन बेंजी जो है वो सिर्फ यहीं पर नहीं रुका। उसने एक अखबार में, एक मैगज़ीन में पढ़ा कि मुर्गियों की जो अलग-अलग नस्लें होती हैं उन्हें अलग रखना चाहिए। जो यंग मुर्गियां होती हैं उन्हें ओल्ड मुर्गियों से, जो बूढ़ी मुर्गियां हैं उनसे दूर रखना चाहिए। इस तरह से अलग-अलग करके हमें मुर्गियों को पालना चाहिए। तो उसने क्या किया, तुरंत ही नए-नए कूप्स बनाए मुर्गियों के लिए और उन्हें उसी तरह से बांट दिया। उनके रहने की जगह की पूरी सफाई करता था वो, और साथ ही मुर्गियों के लिए अच्छी तरह एक्सरसाइज हो, उनका खाना सही हो, इस पर भी वो पूरा ध्यान देता था। और अब इससे क्या हुआ कि अंडों में और भी ज़्यादा ग्रोथ हो गई, उसे और भी ज़्यादा अंडे मिलने लगे। लेकिन अब यहाँ पर एक कंपैरिजन बताया जाता है। बताया जाता है कि जहाँ बेंजी इतनी मेहनत कर रहा था अपनी मुर्गियों के पीछे, वहीं उसके फादर और मदर क्या किया करते थे, तो अपने जो वो ज़मीन है उस पर ध्यान तक नहीं देते थे। अब इसके फादर जो हैं वो बड़े गप्पी किस्म के इंसान हैं और धर्म के बारे में बात करना बहुत पसंद करते हैं। तो जहाँ इन्हें दो लोग मिल जाते थे, इसके फादर वहीं पर बातें करना शुरू कर देते थे और उनके पीछे उनकी फसल को चिड़िया बर्बाद करती थी या खरगोश आकर खा जाते थे या तूफान में उनका फसल टूट रहा है। उन्हें इससे कोई मतलब नहीं था, उन्हें बस बातें करना पसंद था और इसलिए उनकी जो फसल थी वो बर्बाद होती चली गई, उनके पास पैसों की कमी होती चली गई। लेकिन बेंजी जो था वो तो बस आगे बढ़ता चला गया, उसके कमाई बढ़ती चली गई। अब धीरे धीरे क्या हुआ कि ये जो बेंजी है ये ट्वेंटी वन ईयर्स का हो गया। तो ट्वेंटी वन ईयर्स के होने पर क्या हुआ कि बेंजी का जो बैंक में अकाउंट था उसका पासबुक उसके फादर एंड मदर ने बेंजी को दिया। एक छोटी सी इन्होंने अपने ही घर में सेरेमनी टाइप की की पार्टी की, केक बनाए, खाने बनाए, बातें हुई और फिर बेंजी को वो पासबुक दिया गया। अब बेंजी जो है उसने पासबुक को देखा, उस पासबुक में कितने पैसे थे, तो उसने देखा कि उसमें 230 पाउंड्स हैं। पैसे उसने देख लिए और चुपचाप से वो पासबुक अपने पॉकेट में रख लिया। ना थैंक यू कहा, ना खुश हुआ, कुछ भी इमोशंस नहीं थे उसके चेहरे पे। और यहाँ उसके फादर एंड मदर को पहला शौक लगा। उन्हें ये नहीं, उनका मन ये नहीं था कि बेंजी उन्हें वो पैसे लौटा दे, लेकिन वो उम्मीद कर रहे थे कि कम से कम वो एक थैंक यू कहेगा, या वो थोड़ा खुश हो जाएगा, या वो अपने पेरेंट्स से कहेगा कि आपको भी इस पैसों में थोड़ा हिस्सा ज़रूर मिलेगा मॉम डैड।
लेकिन ऐसा कुछ भी नहीं हुआ। बेंजी ने उन पैसे को अपने पास रख लिया और उसके फादर ने जब पूछा कि तुम इन पैसों का क्या करोगे तो उसने बताया कि वो अपने घर के बगल की ज़मीन को खरीदेगा और वहाँ पर और ज़्यादा कूप्स बनाएगा और मुर्गियों को खरीदेगा, अपना बिजनेस वो और आगे बढ़ाएगा। अब ये बातें सुनकर इसके जो पेरेंट्स हैं वो तो बड़े प्राउड हुए कि कहाँ हमारा बेटा बड़ा भोला भाला था, कुछ नहीं जानता था और अब देखो कैसे अपने बिजनेस को बढ़ा रहा है। चलो आखिर हमने अपने बेटे को एक काबिल इंसान बनाया। लेकिन सच तो ये है कि अपने बेटे की परवरिश में उनका ऐसा कोई हाथ नहीं था। ये सब कुछ खुद बेंजी की ही स्मार्टनेस थी और अब बेंजी जो था वो धीरे धीरे एक अमीर आदमी बनने लगा। अब बताया जा रहा है कि अगले चार पाँच सालों तक बेंजी ने क्या किया, मुर्गियों के लिए नए नए घर बनाए, नई मुर्गियां खरीदी, ढेर सारे अंडे कमाए और उनसे बहुत सारे पैसे हुए उसे। अब वो एक सीधा साधा आदमी अभी भी भले ही था, लेकिन वो अब एक भोला भाला लड़का नहीं था। अब वो एक मोटा आदमी हो चुका था, लेकिन जो उसकी सिंप्लिसिटी थी, जो भोलापन था उसके चेहरे पर, वो आज भी नज़र आता था। अब आगे कहानी में बताया जाता है कि बेंजी की मुर्गियां और उसके फादर की ज़मीन, फादर की जो अर्थ थी, उसमें एक अंतर था। वो ये कि बेंजी की मुर्गियां उसकी अपनी थी, लेकिन जो उसके पेरेंट्स की ज़मीन थी वो उन्होंने किराए पर एक आदमी से ली थी जिसका नाम था सैंडर्स। उन्होंने 40 साल तक किराए पर उस ज़मीन को लिया, उसे फसलें उगाई, लेकिन अब सैंडर्स जो था उसने कहा कि बहुत हुआ, अब मैं लीज़ पर नहीं दूंगा, अगर आपको ज़मीन खरीदनी है तो आप खरीद लीजिए, वरना मैं ये किसी और को बेच दूंगा। अब ये जो बेंजी के पेरेंट्स थे, ये जो जॉनसन्स थे, इनके पास तो इतने पैसे थे नहीं, इन्होंने तो सिर्फ बातें की अपनी पूरी ज़िंदगी। तो इन्होंने कहा कि आप किसी और को बेच दीजिए। तो इस पर सैंडर्स ने कहा कि मुझे मेरा ख़रीदार मिल चुका है। और उन्होंने पूछा कि वो कौन है, तो इन्होंने कहा कि वो आप ही का बेटा बेंजी है। यानी बेंजी ने खुद अपने ही पेरेंट्स की वो ज़मीन को ख़रीद लिया। अब पहले तो उसके पेरेंट्स को बड़ा शौक लगा कि ये क्या हुआ, बेंजी ने हमें बताया भी नहीं। लेकिन फिर उन्होंने जा कर के बेंजी से पूछा कि तुमने वो ज़मीन क्यों खरीदी है, तो उन्होंने कहा, उसने कहा कि मैं वहाँ पर नए इंक्यूबेटर हाउसेस लगाऊंगा, यानी अंडों को रखने के लिए, ताकि अंडों से चूज़े बाहर जल्दी आएँ, उस तरह के हाउसेस बनाऊंगा और अपने बिजनेस को और बढ़ाऊंगा। अब बेंजी के पेरेंट्स को यहाँ पर दूसरा झटका लगा। उन्हें उम्मीद थी कि बेंजी ने ज़मीन खरीदी है तो वो उन्हें देगा, लेकिन बेंजी के अपने खुद के प्लान्स थे। लेकिन फिर उन्हें याद आया कि उनका बेटा तो बड़ा भोला भाला है और इसलिए उन्होंने इस बात को नज़रअंदाज कर दिया।
अब समय बीतता चला गया और ये जो बेंजी है ये 40 साल का हो चुका था। अब एक मैच्योर मैन हो गया था, लेकिन ये अभी भी वैसा ही भोला लगता था, इसकी शक्ल वैसी ही भोली थी, बस थोड़ा और ये मोटा हो चुका था। अब ये बताया जा रहा है कि बेंजी जो है वो तो बहुत अमीर हो चुका था और उसके पास अब कितनी मुर्गियाँ थी, कितने अंडे उसे मिलते थे या कितने पैसे उसके पास थे, ये उसके अलावा और कोई नहीं जानता था। बस सबको इतना पता था कि वो बहुत रिच है क्योंकि उसने अपने लिए काम करने को बहुत सारे नौकर रख लिए। अब उन नौकरों में से एक एक लड़की थी जिसका नाम था फ्लोरेंस। और ये जो फ्लोरेंस थी ये क्या करती थी, ये मुर्गियों की घरों की सफाई किया करती थी। ये क्या थी, बहुत ही सीधी सी दिखने वाली लड़की थी, सिंपल सिंपल ब्राउन आंखें थी इसकी, ग्रे कलर की स्टॉकिंग्स पहना करती थी और बेंजी को ये बड़ी पसंद आ गई। जैसा बेंजी सीधा साधा सिंपल सा दिखने वाला लड़का, वैसी ही ये फ्लोरेंस भी थी। और अब क्या हुआ, इन दोनों में प्यार हो गया और बेंजी ने अपने पेरेंट्स से कहा कि मैं इस फ्लोरेंस से शादी करूँगा। उसके पेरेंट्स ने पूछा कि तुम क्यों शादी करना चाहते हो, कितनी अच्छी तो तुम्हारी ज़िंदगी बीत रही है और अगर तुम शादी करोगे तो शादी के बाद कहाँ रहने जाओगे। तो बेंजी कहता है कि मैं कहीं रहने नहीं जाने वाला, ये जो हमारा घर है ये भी मैंने ख़रीद लिया है, हम किराए में पहले रहते थे, मैंने इस घर को भी ख़रीद लिया है और ये मेरा घर है, तो मैं अब यहीं रहूँगा अपनी वाइफ के साथ। और जो आगे का बड़ा बेडरूम है उसमें भी हम रहेंगे। आप अभी उस बेडरूम में रहते हैं तो आप दोनों वो कमरे को खाली करिए, मैं और मेरी वाइफ वहाँ रहेंगे। और ये तीसरा झटका था उसके पेरेंट्स के लिए। लेकिन फिर भी उन्होंने बुरा नहीं माना, दुख तो उन्हें बहुत हुआ, लेकिन वो क्या किया उन्होंने, वो पीछे के कमरे में चले गए। अब नई प्रॉब्लम क्या स्टार्ट हुई कि ये जो फ्लोरेंस थी इसकी बेंजी की मदर से बिल्कुल नहीं पटती थी। दोनों में बड़ा झगड़ा होता था और झगड़ा इतना ज़्यादा बढ़ने लगा कि दोनों ने खाना खाना बंद कर दिया, अलग-अलग खाना खाते थे। बेंजी अपनी वाइफ के साथ अलग खाता था और इसके पेरेंट्स अलग खाना खाते थे। और झगड़ा इतना ज़्यादा बढ़ गया कि दोनों औरतें एक दूसरे को देखना नहीं चाहती थी। तो एक दिन बेंजी ने एक डिसीजन लिया और उसने आकर अपने पेरेंट्स से कहा कि मॉम डैड, बहुत ज़्यादा घर में झगड़ा हो रहा है और मुझे लगता है ये ज़्यादा सही रहेगा अगर आप लोग कहीं और रहने चले जाएं, इस घर को छोड़ दें आप दोनों। अब बेंजी के जो पेरेंट्स हैं उन्होंने कहा कि नहीं, हम नहीं जाएंगे, ये हमारा भी तो घर है, हमें यहीं रहना चाहिए। लेकिन बेंजी पूरा गुस्सा हो चुका था और उसने अपने पेरेंट्स को चिल्ला कर कहा कि आपको यहाँ से जाना होगा। और ज़िंदगी में पहली बार उन्हें बेंजी से डर लगा। उन्होंने कभी बेंजी को गुस्से में नहीं देखा था, लेकिन बेंजी को अभी चिल्लाता देखकर वो डर गए और वो मान गए कि ठीक है, हम कहीं और चले जाएंगे। और एक हफ्ते के भीतर ही क्या हुआ, बेंजी के फादर और मदर जो थे उन्होंने शहर में एक लॉजिंग, एक छोटा सा होटल में कमरा ले लिया और वो वहाँ रहने को चले गए। बेंजी के बारे में कहा जाता है कि उसके चेहरे पर कोई इमोशनल फीलिंग्स नहीं थी, ना वो दुखी था, वो खुश था, बिल्कुल नॉर्मल सा उसका चेहरा था। और साथ ही एक माँ का जो दिल था वो टूट रहा था कि उसका बेटा उससे दूर हो चुका है। बेंजी ने इन दोनों को उस होटल के पास, उस लॉजिंग के पास पहुंचा दिया, उन्हें वहां अपनी गाड़ी से उतार दिया और बिना उन्हें कुछ कहे, बिना कोई आंसू बहाए उन्हें वहां अकेला छोड़कर वो चला गया। और अंत में कहानी के कहा जाता है कि ये जो जॉनसन्स थे, इनके पास पहले एक ज़मीन भी थी और एक बेटा भी था। उन्होंने अपनी ज़मीन को भी खो दिया और अब उन्हें रियलाइज़ हुआ है कि उन्होंने अपने बेटे को भी खो दिया, उनके पास अब कुछ नहीं है। और स्टोरी फ्रेंड्स यहीं पर ख़त्म हो जाती है। तो फ्रेंड्स ये थी H. E. Bates की स्टोरी The Earth. अगर आपको वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ लाइक, कमेंट और शेयर करें।